नमस्कार बागवान साथियों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तकरीबन एक मंथ पहले हमने वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने बताया कि आप Cutting Sticks से किस तरह से नया रूट्स तैयार कर सकते हैं या नया जो पार्टी तैयार कर सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं, तो किस तरह से वो स्टिक्स लगानी होती है उसके ऊपर वो वीडियो था। आज हम इस वीडियो में भी इसमें ग्रोथ शुरू होना एक मंथ के बाद इसमें अभी जो इसके बढ़ता वो बस्ट होने लग गया है सारा। तो मैं भी आपको बताता हूँ कि किस तरह से बस्ट होने लग गया और थोड़ी थोड़ी कुछ एक चार पांच प्लांट अभी ऐसे हैं जिसमें ग्रोथ चढ़ना भी शुरू हो चुकी है तकरीबन दो दो तीन तीन इंच। तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए हमने किस तरह से ये बेड बनाए थे। ये देखिए तकरीबन सभी स्टिक्स पे अगर आप फोकस करेंगे, ये देखिए सभी में आइज़ ब्रेक हो चुकी है। यहाँ पे आप देखें, ये देखिए कितना बड़ा लगा है, इसमें भी आइज़ अच्छे से ब्रेक हो चुके हैं। और यहाँ पे देखिए इसमें ग्रोथ चढ़ना शुरू हो चुका है तकरीबन, अगर आप देख पा रहे होंगे, मैं आपको थोड़ा जूम कर देता हूँ। यहाँ देखें आप, देखिए लगभग दो से तीन इंच तक ग्रोथ भी आना शुरू हो गई है। तो यहाँ पे आप देखें किस तरह से, तो वहाँ देखिए वहाँ भी थोड़ी सी ग्रोथ आनी शुरू हो चुकी है। और अभी हम इसमें मल्चिंग भी करेंगे आज शाम तक हम इसमें मल्चिंग, क्योंकि जब हमने बताया था कि जब ग्रो ग्रोथ आना शुरू हो जाता है तो उसके बाद इसमें मल्चिंग करना होता है ताकि इसमें नमी मेंटेन रहे। और इस बार अगर बात करें हम, इस बार आपको पता ही है कि मौसम काफ़ी क्रूशियल रहा, इस बार कोई भी बारिश नहीं हुई और इस बार गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, उसके बावजूद भी हमारी Sprouting शुरू हो चुकी है। और ये भी देखिए हमने यहाँ पर एक दूसरा बेड भी बनाया है, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। यहाँ देखिए किस तरह से, यहाँ देखिए, ये देखिए यहाँ पे भी आप देखें तकरीबन सभी इस तरह के हमने छोटे छोटे बगीचे के बीच में छोटे छोटे बेड बनाए हैं। सात आठ बेड हमने बनाया है, तकरीबन साढ़े तीन सौ स्टिक्स हमने लगाई थी। तो अभी तक उनमें से दस पंद्रह स्टिक्स ऐसे हैं जिसमें अभी तक बड बस्ट नहीं हुआ है, बाकी तकरीबन सभी में बस्ट हो चुका है। यहाँ पे आप देखें, और ग्रोथ भी कई हमें चढ़ना शुरू बीच में देखिए आप थोड़ा थोड़ा सा कहीं पे ग्रोथ शुरू हो गया है चढ़ना, क्योंकि ये एक एडवेंटिशियस रूट सिस्टम है। इसमें क्या होता है कि जो हमारा कई जो टैप रेट रूट सिस्टम होता है जिसमें सीड से हम रूट बनाते हैं, उसमें रूट काफ़ी तेज़ी के साथ डेवलप हो जाता है। तो इसमें क्या है कि हम स्टिक से एडवेंटिशियस रूट निकाल रहे हैं उससे, तो इसमें थोड़ा होता है कि रूट बनने में थोड़ा टाइम लग जाता है, इसलिए इसमें एकदम उतनी ग्रोथ नहीं रहती कि जितनी की दूसरे सीडलिंग में रहती है। इसमें एक बार पहले जो सारा जितना भी न्यूट्रिशन रहता है वो सारा जो लगता है न्यूट्रिशन वो एक बार रूट्स बनाने में लग जाता है। उसके बाद जैसे आपका रूट अच्छे से डेवलप हो जाता है उसके बाद ये शूट काफ़ी तेज़ी के साथ मूव करने लग जाते हैं।
तो यहाँ देखिए इस बेड में भी देखिए यहाँ पे इसमें भी तकरीबन काफ़ी ज़्यादा, और यहाँ भी देखिए एक छोटा सा बेड हमने यहाँ भी बनाया है, इसमें भी देखिए आप लगभग सभी में Sprouting हो चुकी है। बीच में एक आध स्टिक है जिसमें भी Sprouting नहीं हुई। तो यहाँ देखिए आप, और यहाँ देखिए इस ड्रम में हमने इस ड्रम में हमने जीवामृत बना रखा है और इसमें हमने जीवामृत की एप्लीकेशन की हुई है अभी। और उसके बाद आज शाम को हम इसमें मल्चिंग करेंगे। इस स्टेज पे अब आपको मल्चिंग करना काफ़ी ज़रूरी है, अदरवाइज़ जो ये इसके शूट जो निकल रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ जो यहाँ पे इसमें ग्रोथ आ रही है, यहाँ देखें, ये देखिए ये इसकी जो टिप रहती है ये सूख के डैमेज हो जाती है और ये प्लांट आपका मर जाता है। तो इस, इस स्टेज पे आपने इसमें मल्च करना होता है, इसमें आप ऑर्गेनिक मल्च डालें बीच में और इसको सारी सॉइल को उसमें कवर कर दें। और जैसे ग्रोथ है इसमें तीन चार इंच के आसपास सब में आ जाती है, उसके बाद आप इसमें न्यूट्रिशन देना शुरू करें। उससे पहले आप किसी भी तरह के इसमें फर्टिलाइज़र यूज़ ना करें, क्योंकि हम लास्ट ईयर जो हमने प्रोपेगेट की थी थोड़ी बहुत ही, तो उसमें हमने फर्टिलाइज़र इसी टाइम दे दिया और वो सारे कुछ उसमें से सूखे थे, थोड़े बहुत ही बच गए थे, दस पंद्रह ही। तो वो आप ना करें, क्योंकि जब तक इसका रूट सिस्टम डेवलप नहीं होता तब तक इसमें कुछ नहीं करना होता है। अगर आप कुछ भी कोई भी केमिकल यूज़ करते तो क्या होता है कि ये स्ट्रेस में चला जाता है और ये डेड हो जाते हैं। तो जब तक तीन चार इंच ग्रोथ नहीं है तब तक आप कोई भी उसको, उसके बाद आप नाइट्रोजन के लिए कोई भी जो भी आप नाइट्रोजन के लिए देते होंगे तो वो चीज़ डालें। उससे पहले आप मैन्योर के सहारे या जीवामृत के सहारे इनको इस तरह से जीवित रखें। तो आज के लिए बागवान साथी बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें and thanks for watching our YouTube channel Bagwani ki Pathshala.
Голова дракона.